हे विनर्स, इस छिलके को ह्यूमैनिटी के लिए वरदान कहा जाता है और कुदरत की इंसान को दी हुई सबसे चमत्कारी चीजों में से ये एक है। और कई जगह पर इसको सुपर फूड या सुपर मेडिसिन भी कहा जाता है। ये नेचुरल है, इसमें कोई केमिकल नहीं होता और इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है और हमारी सेहत के लिए ये वरदान से कम नहीं है। ये है इसबगोल। और ये इसबगोल सदियों से हमारे यहाँ यूज किया जाता रहा है। इसबगोल एक नेचुरल प्लांट होता है, ये उसका छिलका होता है। इंग्लिश में इसको psyllium husk कहा जाता है और इसका आयुर्वेदिक नाम है अश्वकर्णा। तो इस वीडियो में इस इसबगोल के कुछ साइंटिफिकली प्रूवन पंद्रह प्लस बेनिफिट्स के बारे में मैं आपको बताऊंगा। आप चौंक जाएंगे, हैरान रह जाएंगे कि इतने सारे अमेजिंग health benefits सिर्फ इस बीस पचास रुपए के इसबगोल में छुपे हुए थे। आज तक नहीं पता था, आज पता चलेगा। और हाँ, वीडियो पूरा जरूर देखना क्योंकि लेस नॉलेज is dangerous. आपने पूरा देखा तो आप समझ पाओगे कि आपको इसको यूज कैसे करना है, कितनी क्वांटिटी में इसको यूज करना है, किस प्रॉब्लम, किस हेल्थ चैलेंज के लिए इसको किस तरीके से यूज करना है और कहां पर या किन लोगों को इसको यूज नहीं करना है। सबसे पहला इसका बेनिफिट आपको बताता हूं कि isabgol क्योर्स कॉन्स्टिपेशन। सौ बीमारियों का एक कारण है कब्ज यानी कॉन्स्टिपेशन। इसमें जो इनसॉल्युबल और सॉल्युबल दोनों फाइबर्स है ना, इसके वजह से ये सबसे पावरफुल नेचुरल लेक्सेटिव बन जाता है। ये हमारे बाउल मूवमेंट को रेगुलेट करके स्टूल को यानी हमारे मल को सॉफ्टन करने की एबिलिटी रखता है। क्योंकि फाइबर से स्टूल बल्कि एंड सॉफ्टन होता है तो वो इजीली पास आउट भी हो जाता है। इंटेस्टाइन्स को क्लीन करता है। इसके कारण कॉन्स्टिपेशन खत्म होती है, जिससे पेट से सारे टॉक्सिन्स भी बाहर निकलते हैं। और आयुर्वेद में कहा गया है कि सर्वेषाणाम रोगानाम निदानम कुपित मला, यानी हर रोग का निदान है कुपित मल का। अगर हमने त्याग कर दिया, टॉक्सिन्स बॉडी से निकल गए तो इंसान चंगा ही चंगा है जी। और हाँ, इसके साथ में कुछ प्रिकॉशंस क्या लेने हैं वो मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगा, लेकिन अभी इस पॉइंट में एक बहुत जरूरी चीज जान लेनी वो ये है को अगर आप कॉन्स्टिपेशन के लिए ले रहे हैं तो आपको खाने के साथ इसको नहीं लेना। रात को सोने से एक घंटा पहले गुनगुने पानी से, या ज्यादा कॉन्स्टिपेशन या पुरानी कॉन्स्टिपेशन है तो दूध के साथ, वो भी गाय के दूध के साथ आप इसको ले सकते हैं। इसके साथ अगर आप इसको लेते हैं तो पानी ज्यादा पीना है, यानी अगर आप इसका एक टीस्पून लेते हैं तो कम से कम एक से डेढ़ ग्लास पानी दिन में ज्यादा पीना है, क्योंकि ये सॉल्युबल, मैंने बोला इनसॉल्युबल दोनों फाइबर्स इसमें है, तो ये पानी को एब्जॉर्ब करता है। नेक्स्ट, इसका सबसे इंपॉर्टेंट बेनिफिट, इसमें जो डाइटरी फाइबर है that can prevent us from cancer, specially colorectal cancer या बाउल कैंसर जिसको बोलते हैं। और आज दुनिया में जो कोलोरेक्टल कैंसर है ये सबसे कॉमन कैंसर हो चुका है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की माने तो ये एशियन कंट्रीज में सबसे ज्यादा तेजी से फैलने वाली बीमारी है, जिसका सबसे बड़ा कारण है लो फाइबर डाइट। फीमेल्स को एटलीस्ट इक्कीस से पच्चीस ग्राम डाइटरी फाइबर लेना होता है और मेल्स को तीस से अड़तीस ग्राम।
और इस रिपोर्ट के मुताबिक हमारे खाने से हमको पंद्रह ग्राम तक ही फाइबर मिल पाता है। और अगर हमको पर्याप्त मात्रा में डाइटरी फाइबर मिले तो ये क्या करता है, ये हमारे स्टूल को बल्कि करता है। जो कार्सिनोजेंस होते हैं ना, जो कैंसर कॉजिंग कंपाउंड्स होते हैं, ये उनको डाइल्यूट कर देता है और जो ट्रांजिट टाइम होता है उसको कम करके उनको इंटेस्टाइन से बाहर निकाल देता है, जिस वजह से हमारा कोलोरेक्टम और कार्सिनोजेंस जो होते हैं उनके बीच का कांटेक्ट कम हो जाता है। पचास हजार लोगों पर दस से ज्यादा स्टडीज हुई जिसमें यह देखा गया कि जो डाइटरी फाइबर है ये हमको अगर पर्याप्त मात्रा में मिले तो हमें कैंसर से, स्पेशली कोलोरेक्टल या बाउल कैंसर से बचाता है ये डाइटरी फाइबर। इसके पांच ग्राम के एक स्पून में चार ग्राम फाइबर होता है। दुनिया में सबसे ज्यादा फाइबर अगर किसी चीज में, मतलब इतनी कम क्वांटिटी में सबसे ज्यादा फाइबर, तो वो इस इसबगोल में होता है। नेक्स्ट, ये बहुत सारे लोगों के लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम को सॉल्व कर देने वाला है क्योंकि isabgol relieves acidity, heart burn and gastric issues. जी हाँ, ये छोटी सी पुड़िया ये पूरी गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल हेल्थ के लिए बहुत ही अमेजिंगली काम करता है, अच्छा है। इसबगोल जो है ये एंटी फ्लॉचरेंट होता है। एंटी फ्लॉचरेंट क्या है? एसिड को ये एब्जॉर्ब करने की ताकत रखता है। जो एक्सेसिव इंटेस्टाइनल गैस बनती है ये उससे प्रिवेंट करता है। किसी भी तरह का डाइजेस्टिव इशू हो, गैस्ट्रिक इशू हो, you know hyper acidity क्यों ना हो, मेटाबॉलिक सिंड्रोम हो, उससे भी ये हमें बचाता है। क्योंकि ये पेट की जो इनर लाइनिंग है उस पर एक लेयर फॉर्म कर देता है जिससे स्टमक अल्सर तक को ये प्रिवेंट कर सकता है। तो अगर आप इसको किसी भी स्टमक इशू के लिए लेना चाहते हैं, किसी भी गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल इशू के लिए लेना चाहते हैं, तो आप इसके एक से दो टीस्पून बटर मिल्क छाछ में दोपहर को ले सकते हैं। बहुत ही ज्यादा कूलिंग इफेक्ट और बहुत ही ज्यादा फायदा देगा आपको ये। और हाँ, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर एक भी चीज नहीं जानने को मिले या इतना सा भी पॉइंट जीरो वन परसेंट भी अगर आपको बेनिफिट हो तो नीचे लाइक का बटन दिया गया है, उसको चाहो तो इग्नोर कर देना, लेकिन वीडियो में जो चीजें बता रहा हूं उसको इग्नोर नहीं करना। जो बता रहा हूं उसको रिलीजियसली अपनी जिंदगी में फॉलो करो। मैं कहता हूं इतने चमत्कारी बेनिफिट्स देखने को मिलेंगे, ये दस बीस रुपए के दो पाउच आपकी जिंदगी में वैल्यू ऐड कर देंगे कि आपके लाखों रुपए ना बचवा दिए सेहत पर खर्च होने वाले तो कहना अरे कोई लाइक नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ जो चीज बता रहा हूं उसको फॉलो कर लो बस। नेक्स्ट, ये हमारे पूरे डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए वरदान है। आपके पेट के लिए ये अमृत से कम नहीं है इसबगोल। अगर पेट दर्द है, इंडाइजेशन की प्रॉब्लम है, तो ये नेचुरली उसको हील कर सकता है। आधे से ज्यादा रोग तो पेट की गर्मी के कारण होते हैं, जिसको हम कहते हैं पित्त बढ़ा हुआ है, पित्त का बढ़ना कहते हैं। तो इसबगोल में नेचुरल कूलिंग इफेक्ट्स होते हैं, जिस वजह से ये पेट में गर्मी को बैलेंस करता है। दुनिया का बेस्ट प्रीबायोटिक होता है जो पाकुट शाकुट जो भी लोग पीते हैं ना, इतने पैसे खर्च के, इसबगोल उसका भी पापा है, क्योंकि isabgol डाइजेस्टिव एंजाइम्स जो माइक्रोब्स होते हैं, जो गुड बैक्टीरियाज होते हैं, जो हमारे गट में होते हैं, उनको प्रमोट करता है, जिससे ये हमारे मेटाबॉलिक फंक्शन को रेगुलेट करके और भी हमारे ज़्यादा डाइजेशन को बेहतर बनाता है। इरिटेबल बाउल सिंड्रोम कई लोगों को हो जाता है, आई बी एस, उसको ट्रीट करता है। और ऐसा करके ये हमारी इम्यूनिटी को भी बूस्ट करता है। जी हाँ, क्योंकि सत्तर परसेंट से ज़्यादा immunity lies in your gut. जितना गट हेल्दी होगा उतनी इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी। तो अगर किसी को पेट में गर्मी या गर्मी पित्त से रिलेटेड इश्यूज हैं तो नॉर्मल पानी, इसमें गर्म पानी नहीं लेना होता, सिर्फ नॉर्मल पानी के साथ एक से दो टीस्पून रोज रात को सोने से पहले आप ले सकते हैं, बहुत आराम मिलेगा। हाँ जी, next, isabgol regulates blood sugar. कमाल की बात है ना, क्योंकि इसबगोल में नेचुरल जेलेटिन होता है जो बॉडी में ग्लूकोज के ब्रेकडाउन को स्लो कर देता है, इंसुलिन का जो सिक्रेशन है उसको प्रॉपर कर देता है। इससे क्या होता है, ब्लड शुगर को नॉर्मलाइज करने में काफी ज्यादा हेल्प मिलती है। और ये बाकायदा एक स्टडी में प्रूव किया गया, उस स्टडी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, इसलिए उसको भी जरूर चेक कीजिएगा। तो अगर आप इसको डायबिटीज के लिए लेना चाहते हैं तो एक टीस्पून आप रोज ले सकते हैं हल्के गुनगुने पानी के साथ, खाने के बाद दोपहर के या शाम को। नेक्स्ट बहुत पावरफुल बेनिफिट कि isabgol helps in lowering cholesterol, यानी कि इसबगोल का एक और शानदार बेनिफिट ये है कि इसके अंदर एक हाइपोक्लोरेमिक इफेक्ट होता है जिसके कारण ये कोलेस्ट्रॉल के लेवल्स को कम करता है। और इस पर एक साइंटिफिक स्टडी भी हुई है कि कैसे ये सॉल्युबल फाइबर जो है कोलेस्ट्रॉल को कम करने में काफी ज्यादा हेल्प करते हैं। तो अगर कोई भी इंसान कोलेस्ट्रॉल को कम करना चाहता है तो दस ग्राम इसबगोल रोज ले सकता है, आ, कम से कम दो ग्लास पानी के साथ। तो अगर ये हमारे कोलेस्ट्रॉल को कम करता है तो कई बेनिफिट्स दे सकता है, जिसमें से नेक्स्ट बेनिफिट एक और है कि ये ये हमारे जो हार्ट अटैक का रिस्क है उसको भी कम कर देता है। कैसे? देखो, आज एक बहुत बड़ी दिक्कत बन करके सामने आ रहा है हार्ट अटैक, स्पेशली कोविड के बाद या कोविड के इंजेक्शन के बाद। अब मुझे नहीं पता, ये तो आप लोग कमेंट करके बताना क्या वाकई ऐसा कुछ है या सिर्फ बातों बातों में ही है। तो ये जो हार्ट अटैक्स आ रहे हैं इसका एक बहुत बड़ा कारण ये है कि आजकल हमारे ब्लड में ट्राइग्लिसराइड का लेवल बढ़ रहा है, किसी भी कारण से हो सकता है। क्योंकि अगर ब्लड में ट्राइग्लिसराइड का लेवल बढ़ जाता है ना तो हार्ट डिजीज या हार्ट स्ट्रोक का खतरा भी वो बहुत ज्यादा बढ़ा देता है। तो इसबगोल जो है ट्राइग्लिसराइड के लेवल्स को कम करता है और न सिर्फ हार्ट को हेल्दी रखता है बल्कि हार्ट अटैक के खतरे से भी हमें बचाता है। तो एक से दो टीस्पून सोने से पहले ले सकते हैं गुनगुने पानी के साथ, दिल खुश हो जाएगा, बाग बाग हो जाएगा। <laughs> नेक्स्ट बेनिफिट, बहुत से लोगों को मजा आने वाला है जी, ये दस बारह रुपए की छोटी सी पुड़िया ये आती है और ये वेट लॉस में बहुत ज्यादा हेल्प करती है।
ये ऐसा कहा जाता है कि ये परफेक्ट नेचुरल सप्लीमेंट है अगर आप फैट लॉस करना चाहते हो तो, क्योंकि इसबगोल जो है वो हमारी एपेटाइट को कंट्रोल करता है, जिससे जो एक्स्ट्रा फूड क्रेविंग्स, स्पेशली जो फैट की क्रेविंग्स हमें होती हैं, उनको कंट्रोल कर लेता है। एक्स्ट्रा कैलोरीज उससे कट हो जाती हैं, इसलिए ये नेचुरल वेट लॉस सप्लीमेंट बन जाता है। और अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं, स्पेशली फैट लॉस करना चाहते हैं, तो लंच से, दोपहर के खाने से आधा घंटा पहले आप इसको ले सकते हैं। आधा घंटा पहले अगर आप लेंगे ना तो ये पेट में फिलिंग देता है, पेट भरता है ना तो आप एक्स्ट्रा नहीं खाते हो। और फाइबर अगर खाने से पहले ले लिया जाए तो वो डाइजेशन में भी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, पूरी इंटेस्टाइन्स को क्लीन करता हुआ, रगड़ता हुआ, स्कॉच ब्राइट की तरह रगड़ता हुआ जाता है। टॉक्सिन्स हमारे जो इंटेस्टाइन्स में और हमारी एसोफेगस में या फिर हमारे स्टमक में कहीं होते हैं, उनको भी क्लियर करता है। अब नेक्स्ट, कोई भी रेक्टम डिजीज है, किसी को पाइल्स है, फिशर है, रेक्टम इन्फेक्शंस हैं, तो उनको ये ज़रूर फायदा देता है, क्योंकि इसके अंदर एक नेचुरल ल्यूब्रिकेशन का इफेक्ट होता है, जिसके कारण ये नेचुरल औषधि बन जाता है किसी भी रेक्टम प्रॉब्लम के लिए। और क्योंकि इसके अंदर कूलिंग इफेक्ट्स हैं तो ये बहुत ज़्यादा आराम देता है किसी भी रेक्टम प्रॉब्लम में। तो जैसे कि हमने पहले पॉइंट में देखा कि अगर किसी को कॉन्स्टिपेशन हो, मोशन ना हो, तो इसबगोल बहुत हेल्प करता है। और अब मैं आपको नेक्स्ट पॉइंट में बताऊंगा कि अगर बहुत ज़्यादा मोशन हो, लूज मोशन हो जाए, तो भी इसबगोल बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, क्योंकि इसके अंदर anti secretory and anti diarrhoeal properties होती हैं। इसलिए किसी भी इंसान को कभी भी डायरिया हो तो वाटर इंटेक ज़्यादा करना है और इसबगोल को लेना है। लेकिन इसको लेना कैसे है? इसको लेना है दही के साथ। और हाँ, अगर आप चाहें तो इसके लिए आप इसको छाछ के साथ ले सकते हैं, लस्सी के साथ ले सकते हैं, कर्ड, मतलब बेसिकली कर्ड होना चाहिए उसके साथ ले सकते हैं, क्योंकि इसमें एंटी डायरियल प्रॉपर्टीज होती हैं तो ये बहुत अमेजिंगली काम करता है लूज मोशन के ऊपर। नेक्स्ट, आप ये जानकर हैरान रह जाएंगे कि जो डाइटरी फाइबर होता है स्पेशली इसबगोल में, ये एक बहुत अच्छा नेचुरल एंटी डिप्रेसेंट होता है। ये डिप्रेशन को कम करने में काफी ब्यूटीफुली काम करता है, क्योंकि जो स्ट्रेस केमिकल है कॉर्टिसोल, उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए एक हार्मोन होता है जिसको सेरोटोनिन बोला जाता है। उस सेरोटोनिन का पचानवे प्रोडक्ट फाइव परसेंट प्रोडक्शन हमारे गट में होता है। तो अगर गट हेल्दी होगा तो उसका प्रोडक्शन ज्यादा होगा, वो कॉर्टिसोल को ईट अप कर लेगा। तो बहुत लेवल तक हमारे डिप्रेशन के ऊपर, स्ट्रेस के ऊपर इसबगोल काम करता है। तो जैसा कि मैंने आपको पूरे वीडियो में बताया कि इससे हमको बहुत इंपॉर्टेंट फाइबर मिलता है, सॉल्यूबल और इनसॉल्यूबल दोनों तरह का। अगर पांच ग्राम इसबगोल लेते हैं तो उसमें चार ग्राम तो सिर्फ फाइबर ही मिलता है। और अगर ये डाइटरी फाइबर जितना हमें चाहिए अगर हम उतना लेते हैं तो ये हमारी सेहत के लिए वरदान जैसा बन जाता है। जितनी चीजें मैंने आपको बताई उसके अलावा और क्या बेनिफिट्स ये फाइबर हमें दे सकता है, ये मैं आपको बड़ा ही क्विकली बताना चाहूंगा। तो ये हमारी स्ट्रेंथ एंड एनर्जी को भी बूस्ट करता है, यानी हमारे शरीर के अंदर ताकत बढ़ाता है। जो धातुओं की कमी बहुत से लोगों के शरीर के अंदर हो जाती है उसको भी पूरा करने में हेल्प करता है। और सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि ये हमारे स्टमक के अंदर जो म्यूकस की लेयर है उसको भी प्रोटेक्ट करता है, जिससे कि हाइपर एसिडिटी या किसी भी तरह के अल्सर से हमको बचाव होता है। और एक और, अगर फाइबर इंटेक हमारा सही रहा तो ये हमको बहुत सारी स्किन प्रॉब्लम से भी बचाता है।
चेहरे पर चमक बढ़ाता है, तेज लेकर के आता है अगर हम पूरा फाइबर का सही मात्रा हम ले रहे हैं तो। नेक्स्ट, ये फीमेल जो इश्यूज होते हैं उनको भी कम करता है। बहुत सी फीमेल्स को एक्सेसिव ब्लीडिंग होती है, वाइट डिस्चार्ज होते हैं, उनको भी ठीक करता है। ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करता है, इंसोम्निया को कम करता है, यानी इसको लेने के बाद नींद अच्छी आती है। हमारे लिवर के लिए तो ये अमृत है, स्पेशली जिनको फैटी लिवर है उनको ठीक करने में काफी हेल्प करता है। हमारी बॉडी से टॉक्सिन्स को रिमूव करता है डाइटरी फाइबर, जो हमको सबसे ज्यादा इस इसबगोल में मिलता है। तो अगर आप अभी तक इस वीडियो को देख रहे हैं तो बहुत जरूरी पार्ट इसका आपके पास पहुंचने वाला है जी, कुछ प्रिकॉशंस। सबसे पहले तो प्रिकॉशन में आप ये समझो कि इसका किसी के भी किसी दूसरे खाने के साथ ना कोई कंफ्लिक्ट नहीं है, किसी भी तरह का, किसी भी चीज़ के साथ लो, ऐसा कोई परहेज किए नहीं लेना इसके साथ लो, किसी भी चीज़ के साथ ये मिक्स नहीं होता, निर्दोष है। दूसरा, आप इसको चाहें तो एक महीने के लिए लगातार भी ले सकते हैं। फिर अगर आपने एक महीने के लिए लगातार लिया तो नेक्स्ट मंथ आप इसको सात दिन के लिए ले सकते हैं, और थर्ड मंथ जो है आप इसको सिर्फ तीन दिन के लिए ले सकते हैं, और फिर तीन दिन के लिए हर मंथ कंटिन्यू कर सकते हैं अगर आप किसी भी तरह के जो मैंने चीज़ें बताई उस चैलेंज को फेस कर रहे हैं तो। नेक्स्ट, ये जो है ये नॉन हैबिट फॉर्मिंग है, यानी कि इसकी आदत नहीं लगती। बहुत सारे चूर्ण पेट के लिए लोग खाते हैं, कई चीज़ें हैं, गोलियां लोग लेते हैं, दवाई लेते हैं, उसकी आदत लग जाती है। इसकी आदत नहीं लगती क्योंकि ये डाइटरी फाइबर है और इसकी हमारी बॉडी को ज़रूरत है। देखो, मैंने आपको बताया कि हमको एक रिपोर्ट बता रही है कि पंद्रह ग्राम ही फाइबर हमें हमारे खाने से मिल पा रहा है। जितनी चीजें अभी मैंने फाइबर की आपको बताई, क्या वो सब हम इनटेक कर ले रहे हैं? और क्या एक पांच खीरे एक साथ, क्यूकुम्बर एक साथ आप खा रहे हो पांच ग्राम फाइबर के लिए? नहीं ले रहे। और अगर सही फाइबर नहीं मिलेगा तो वही हमारे कोलोन में कई दिक्कतें, हमारे हार्ट में प्रॉब्लम्स, डायबिटीज और पता नहीं क्या क्या चीजों के ऊपर ये काम कर सकता है अमेजिंगली। तो क्यों नहीं हम अपना फाइबर इंटेक पूरा करते हैं, हम अपना फैट इंटेक पूरा रखते हैं, हम अपना प्रोटीन इंटेक भी हमको पता लग जाता है कि हाँ यार यहाँ से यहाँ से पूरा करना है, लेकिन ये हमारी डाइट का एक हिस्सा है। क्योंकि मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये कोई सप्लीमेंट या दवाई नहीं है, ये नेचुरल एक फूड है। जैसे रोज रोटी खाते हो, रोज पानी पीते हैं, रोज फ्रूट खाते हैं, फाइबर बहुत जरूरी है। न सिर्फ वेट लॉस करेगा, दिल की बीमारियों से बचाएगा, कैंसर से बचाएगा, डायबिटीज को कम करेगा। पंद्रह से ज्यादा बेनिफिट्स ये एक छोटी सी चीज आपको दे सकती है। बस एक चीज का ध्यान आपको रखना है कि जब भी आप इसबगोल को कंज्यूम कर रहे हैं, इंटेक कर रहे हैं, तो आपको पानी ज्यादा पीना है। किस ब्रांड का लेना आप में से बहुत से लोग ये पूछ सकते हैं, तो जी ये किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं, हर बड़े ब्रांड का अवेलेबल, ब्रांड का रोल ही नहीं है इसमें, हर बड़े ब्रांड का, डाबर हो, पतंजलि हो, बैद्यनाथ हो, ये sat isabgol, किसी भी Telephone Brand कोई भी आप ले सकते हैं। आपके लोकल पास में जो भी शॉप है वहां से आपको ये बहुत ईजिली मिल जाएगा। घर बैठे बैठे ऑर्डर करना चाहते हैं तो आ, मैं टीम से बात करता हूँ, कुछ अमेजॉन के एक दो लिंक जो बढ़िया होंगे वो भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ ताकि आराम से आप इसको बाय कर सकें। ज़रूर लीजिए, इसको अपनी लाइफ का हिस्सा बनाइए, और न सिर्फ अपनी, अरे यार क्या करते हो, इसको और लोगों के साथ शेयर भी करो। आज सब लोगों को पता है कि यार गोलियां खानी, दवाइयां खानी, डॉक्टर के पास जाना सब ज़रूरी है, ठीक है, मैं जानता हूँ, बढ़िया है, लेकिन यार ये ऐसी पचास सौ डेढ़ सौ सौ रुपए की चीज़ें आपकी लाइफ में कई हज़ारों लाखों रुपए का खर्चा बचा सकती है। तो आपका एक शेयर किसी इंसान की ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा वैल्यू ऐड कर सकता है। तो वीडियो शेयर ज़रूर करना, क्योंकि आपको नहीं पता कि किस इंसान को आपके एक शेयर से इस एक चीज़ को लेने के बाद कितना ज़्यादा बेनिफिट मिल जाए। और हाँ, आपकी सेहत के लिए और भी बहुत अमेजिंग वीडियोस मेरे चैनल पर अवेलेबल हैं। कुछ दो वीडियोस मेरे लेफ्ट और राइट स्क्रीन पर आ रहे हैं। अगर अपनी ज़िंदगी के लिए, अपनी सेहत के लिए कुछ वक्त निकाल सको तो इन वीडियोस को ज़रूर देखना, आपकी लाइफ में ज़रूर वैल्यू ऐड करेंगे। तो खुश रहिए, अपनी सेहत पर ध्यान दीजिए, क्योंकि अच्छी सेहत से बड़ी दौलत कोई नहीं है और अच्छी सेहत से बड़ा दोस्त भी कोई नहीं है। Stay happy, stay healthy and stay blessed always.